समय सेहत और संबंध मिलते तो मुफ्त में ही हैं मगर कीमत का पता तभी चलता है जब ये कहीं खो जाते हैं भगवान सिरी कसन कहते हैं जो व्यक्ति भावनाओं में उलस कर रह जाता है उसे कभी बड़ी उपलब्ध नहीं मिलती इसलिए सब कुछ छोड़ कर सिर्फ एग लच्छ पर ध्यान दो अपनी जिन्दगी के किसी भी दिन को मत कोसना क्यूंकि अच्छा दिन खुशियां लाता है और बुरा दिन अनुभाव जीवन में ऐसी सोच रखिये जो खोया उसका गम नहीं पर जो पाया है वो किसी से कम नहीं जिसका जैसा चरित्र होता है उसका वैसा ही मित्र होता है शुधता होती है विचारों में आदमी कब पवित्र होता है फूलों में भी कीडे पाए जाते हैं पत्रों में भी हीरे पाए जाते हैं बुराई को छोड़ कर अच्छाई देखिये तो सही नर में नारायन पाए जाते हैं आप लोगों के साथ हैं या आपका भाग्य है परंतु लोग आपके साथ हैं या आपका सोगाग्य है कल्यूप में भाए भी भाए का नहीं होगा और तो संतान भी अपने माता पिता की नहीं होगी मनश्य केवल अपने और अपने बेटों बच्चों के खेरे में सीनित हो जाएगा ताके साथ उसके लिए पराए हो जाएंगे यदि किसी को प्रेम दोगे तो सुख प्रात्थ होगा यदि किसी की हत्या करोगे तो मृत्यू दंड मिलेगा जैसा कारे वैसा ही जिन्दगी में आगे बढ़ना चाहते हो तो अकेले रहना अकेले लड़ना और अकेले जीना सीखो क्यूंके वक्त पढ़ने पर ये दुनिया किसी की नहीं जिन्दगी के पांस सच नमबर एक माबाब के सिवा कोई वफादार नहीं होता नमबर दो गरीब का सच में कोई दोस नहीं होता नमबर ती आज भी लोग अच्छी सोच को नहीं अच्छी सुरत को पसंद करते हैं नमबर चार इज़त सिर्फ वैसे की है इनसान की नहीं नमबर पाच जिस इनसान को खास समझो वही सबसे ज़्यादा दूप देता है है नमबर अपने चरित्र की रक्षा जान से बढ़कर कीजिए क्योंकि इसे जिन्दगी के बाद भी याद किया जाता है आखों में असु तभी आते हैं जब आप सच्चे हो और आपको समझने वाला कोई नहीं और आपका दिल तभी तूटता है जब आप किसी पर हस से जादा भरोसा करते हो और वही इंसान आपका भरोसा तोड़ता है मैंने वक्त को देखा है अच्छे अच्छो को बदल देता है दुनिया में चाहे हजार रिष्टे बनाओ लेकिन एक रिष्टा ऐसा जरूर बनाओ कि जब वो हजारों तुम्हारे किलाफ हो जाएं लेकिन वो एक हमेशा तुम्हारे साथ खड़ा रहे प्रेम अगर सच्चा होगा तो गुरे वक्त से कभी मत घबराना क्योंकि जिन्दगी अचानक कहीं से भी अच्छा मोड ले सकती है वक्त और किस्मत पर कभी घमंड मत करना क्योंकि सुभय उनकी भी होती है जिनके दिन खराएं